अब लाल किताब में जो मकान कुंडली बनाई गई है ना, इस कुंडली को समझो, ये है ईस्ट, ठीक है जी, this is north west, this is south, this is north east, this is eastern wall, this is north, this is south west, this is south wall, this is center oblique north east, ठीक है, वेस्ट, वेस्ट की वॉल, साउथ ईस्ट। इसको बना लो अपने अपने रजिस्टर पे ना फटाफट। ये जो कुंडली में बनाया ना मैंने, ये आपको कहीं भी बना हुआ मिल जाएगा, किसी भी उसमें मिल जाएगा बना हुआ, ठीक है, कोई भी बना देगा, कहीं भी आप ढूंढोगे मिल जाएगा। बट जो मैं आपको बता रहा हूं अभी, वो चीजें जनरली लोग नहीं बताते हैं इसमें मकान कुंडली। अब समझ के देखो, आपकी कुंडली के हिसाब से अगर फर्स्ट हाउस की हम बात करें, फर्स्ट हाउस कौन सी डायरेक्शन है? ईस्ट। ध्यान से समझ, समझने की जरूरत है, ईस्ट। अब इस डायरेक्शन में फर्स्ट हाउस में कुंडली में कोई भी अच्छा प्लेनेट आ जाता है, ईस्ट डायरेक्शन का मित्र प्लेनेट आ जाता है, सूर्य आ गया, चंद्रमा आ गया, ठीक है, ठीक है, या अपना आ, कौन सा आ गया, सूर्य चंद्रमा या मंगल, तो, तो बढ़िया रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि चंद्रमा थोड़ा सा डैमेज करता है, जल तत्व आ जाते हैं वहां पे, ठीक है। बट क्या अगर यहां पर राहु देवता आएंगे तो ये डायरेक्शन खराब होगी या वो प्लेनेट खराब होगा? समझो कॉन्सेप्ट, समझना अभी, लिखो मत यार प्लीज, लिखो मत, रिकॉर्डिंग है तुम्हारे पास, समझो कॉन्सेप्ट। एक बंदा अनम्यूट भी करके बोल सकता है, कोई अनम्यूट कर लो, पार्टिसिपेट भी कर सकता, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ प्लेनेट खराब होगा या डायरेक्शन खराब होगी? बोलो तो सही यार,
डायरेक्शन खराब होगी सर।
ये हो जाएगा डायरेक्शन।
डायरेक्शन।
हाँ जी,
डायरेक्शन खराब होगी भैया, अगर यहाँ पे मैलेफिक प्लेनेट आ गया तो।
दोनों।
राहु का क्या बिगड़ना, टॉयलेट है उसका क्या खराब होना है, उसको क्या खराब होना है। South west, south west direction, सातवां घर, वहां राहु आ जाएगा, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, राहु को की फर्क पैंदा है यार। उसी डायरेक्शन में अगर जुपिटर आ गया तो डायरेक्शन खराब होगी, जुपिटर खराब होगा। अगर जुपिटर सातवें हाउस में आ जाता है, बंदे के घर में नॉर्थ ईस्ट में चेक करो टॉयलेट होगा। चौथे हाउस में राहु आ गया, चौथा हाउस कौन सी डायरेक्शन है? North east. North east में राहु आ गया चौथे हाउस में, तो भैया राहु आ गया, वो वो नॉर्थ ईस्ट को खराब कर रहा है, उस दिशा को दूषित कर रहा है, उस दिशा में कहीं ना कहीं टॉयलेट आ रहा होगा। और एक मजे की बात बताऊं, इस बंदे को हो सकता है अगर राहु के कोऑर्डिनेट अच्छे हों तो वो नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट इस बंदे को प्रॉब्लम ना कर रहा हो। आप समझो ना, किसी घर में नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट मिल गया भाई, सारे के सारे आप मतलब आप समझो ना, मैक्सिमम ने तो वास्तु किया और नहीं किया हुआ वो अगले बैच में करेंगे। मैं तो एक वैसे बचा रहा हूँ, बता रहा हूँ वास्तु से कनेक्ट करना। अल्टीमेटली बंदूक तो एक गोली, बंदूक तो एक ही रखनी है ना जुगल जी। अब आप किसी घर में चले गए, सबको सबको कैंसर हो जाएगा जिसमें नॉर्थ ईस्ट है, में टॉयलेट है, ये सबकी क्लैरिटी ऑफ माइंड खत्म हो जाएगी। एक आधा बंदा तो उस घर में भी शार्प होगा, उसका राहु चौथे में आ रहा होगा, उसको परेशान नहीं कर रहा होगा, बाकियों को पेल रहा होगा वहां पे। नॉर्थ ईस्ट दूषित कर देगा। अच्छी डायरेक्शन में बुरा प्लेनेट डायरेक्शन खराब करेगा, और बुरी डायरेक्शन में अच्छा प्लेनेट, वो प्लेनेट खराब होगा। फिर हम प्लेनेट की डायरेक्शन देखेंगे। सातवें हाउस में जुपिटर, तो ये जुपिटर खराब हो रहा है, तो जुपिटर की डायरेक्शन कौन सी होती है? North east. North east check करेंगे। And sometimes it spoils Brahmasthan also. Ninth house को हम वैसे ब्रह्मस्थान से पकड़ते हैं, तो नाइन्थ हाउस भी जुपिटर का ही घर होता है। नाइन्थ हाउस नॉर्थ ईस्ट तो ब्रह्म ब्रह्मस्थान देखा जाता है। नाइन्थ हाउस में राहु आ जाए, यही दिखेगा, आप देखना कहीं भी कबाड़ा करके रखेगा। ठीक है, ये बहुत कमाल की कमाल का टॉपिक है आज। अगर सेकंड हाउस नॉर्थ वेस्ट, यहां राहु देवता आ जाए तो, या यहां जुपिटर आ जाए तो, सेकंड हाउस किसका होता है बताओ? यहाँ चंद्रमा आ जाएगा ओके, जुपिटर आ जाएगा ओके, कोई दिक्कत नहीं, इतना परेशान नहीं करेगा।
नॉर्थ ईस्ट में राहु डैमेज करेगा सर,
नॉर्थ वेस्ट में राहु क्यों नहीं करेगा सर?
अपॉर्चुनिटीज वगैरह जो है उसकी सपोर्ट वगैरह हट जाएंगे।
अब एक चीज और सुनो अभी, अब यहाँ पे अगर नॉर्थ वेस्ट में आपने देखा है लाल किताब में जुगल जी जो हमारे खुशदीप बंसल जी कॉन्सेप्ट लेके आए थे कि यहाँ पे दो चांदी की ईंटें रख दो, दो खरगोश रख दो, वो खरगोश दो तरह के रखवाता है, एक काले सफेद और एक ब्रास के खरगोश। खरगोश दो तरह के आते हैं जो उसमें। भैया तुम यहाँ चंद्रमा का सामान रखवा रहे हो ना, रखवाओ चंद्रमा का सामान, क्या दिक्कत है, बढ़िया हो जाएगा।
हाँ, राहु शांत हो जाएगा सर।
जो लाल किताब निकली भी है ना, वो वो जो वास्तु निकली है ना, वो लाल किताब से ही निकली है। और जिसको वास्तु जो जिसको लाल किताब ढंग से आती है ना, वो वास्तु भी ढंग से कर सकता है कॉन्सेप्ट को। जो खाली वास्तु आती है ना, वो क्या करेगा, वो हरे रंग की जगह हरा रंग भी लगवा देगा। आपको याद है मैंने वास्तु के कोर्स में बहुत सी जगह पे कहा था कि यार यहाँ पे ना एज पर महावास्तु हरा रंग होना चाहिए, बट हमारा रंग नहीं करते हैं। भाई घर में तो सारे लोग रह रहे हैं ना जुगल जी, अगर करना भी तो लाइट ग्रीन करेंगे। आप समझो अगर उसी घर में किसी व्यक्ति की जन्म पत्री में मरकरी और चंद्रमा बैठे हुए हैं साथ, ग्यारहवें हाउस में बैठे हुए हैं, दसवें हाउस में बैठे हुए हैं, और दोनों के कोऑर्डिनेट्स भी खराब हैं, ऊपर से हरा रंग कर दिया, मिर्गी आनी शुरू हो जाएंगी, वहां तो फिट्स का हो जाएगा। और साला तू क्या वास्तु करके गया, हमारा काम धाम तो चल पड़ा पर मुंडे नू मिर्गी आनी लग गई। मैं थोड़ा पंजाबी हो गया हूँ बिल्कुल, मेरे को ना पंजाबी मूवी भी पंजाबी देखता हूँ आजकल मैं, कॉमेडी मूवी पंजाबी सारी देख मारी मैंने, लाल किताब ने पंजाबी तो बना दिया मुझे पूरा, नहीं और मुंडे नू तो ना यार मिर्गी आनी शुरू होगी। तो ये कॉन्सेप्ट हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसी में आप आगे डायरेक्शंस देखो, थर्ड हाउस, थर्ड हाउस किसका होता है? South direction.
बहुत का है सर,
थर्ड हाउस में क्या कहते हैं भाई, मंगल बढ़िया होता है यहाँ पे, बोले यार राहु भी ठीक होता है, ठीक है ना। मंगल की दिशा में वहां राहुल राहु ज्यादा शोर नहीं मचाएगा वहां, भैया राहु भी तो ठीक होता है, यहाँ राहु क्या उत्पात मचाएगा, मंगल के पास बैठ के तो उत्पात मचाता नहीं है, तो हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है, है ना। और साउथ का ही जो पार्ट होता है साउथ साउथ वेस्ट, तो हम कह देते हैं यहाँ टॉयलेट बनाओ, बढ़िया है, बनवाते हैं हम। ये साउथ का ही पार्ट होता है ना एक तरीके से, हम जो लाल किताब वाला वास्तु देखे तो उसमें, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट लाल किताब कुंडली का है। आपको जहां चार्ट में प्लैनेट्स दिखे हैं ऐसे, मैं जो बोलता हूं ना नॉर्थ ईस्ट में तेरे घर में टॉयलेट तो नहीं, वो कैसे देखता हूँ, जुपिटर को देख लेते हैं कहां से खराब हो रहा है या फोर्थ हाउस खराब हो रहा है, जुपिटर का सामान पहुंचा हुआ होगा वहां पे। दसवें हाउस में जुपिटर आ गया तो तो क्या होगा?
खराब करेगा सर।
बारहवें हाउस में आ गया तो जुपिटर
बढ़िया सर।
नहीं, बढ़िया नहीं रहेगा, साउथ ईस्ट में पीला रंग आ गया, ये समझो आप।
है ना, थोड़ा परेशान करेगा बारहवें हाउस में जुपिटर आके। एक्चुअली क्या होता है बारहवें हाउस की मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता हूँ। बारहवें हाउस में ना, बारहवें हाउस का एक तरीके से यहाँ राहु उच्च का होता है, ठीक है। तो यहाँ बारहवें हाउस में अगर जुपिटर आ जाता है या दसवें हाउस में जुपिटर आ जाता है, दसवां हाउस किसका होता है? वेस्ट, जुपिटर शनि का। ये दोनों मिलकर ना कोरोना जैसी डिजीज देते हैं, सांस ना आने वाली, कोरोना, दमा, ये है तो सारे एक ही प्रजाति की बीमारी है ना, सांस से संबंधित दिक्कतें होना।
यानी
या बंदे को हम कई बार गलती से पूछ पूछ लेते हैं कि अस्थमा हो गया, बंदा अस्थमा तो नहीं है बड़ा, पर सांस में दिक्कत बहुत ज्यादा, सांस रुक रुक के आता है, अटकने लग जाता है। डॉक्टर से चेक करा, लाइट गई ना, बोला अस्थमा है, ठीक है। और किसी हाउस का बताओ, जैसे कि अगर बात करते हैं फिफ्थ हाउस, ईस्ट वॉल, मतलब इसको ईस्ट वॉल इसलिए कहा गया है, वही ईस्ट का जोन होता है, है ना। आज हमें पढ़ना भी पांचवा हाउस है, पांचवे हाउस का ही कॉन्सेप्ट आपको समझाना है। अब यही ईस्ट की वॉल में आ गया तो क्या करोगे? ईस्ट की वॉल में खराब प्लेनेट आएंगे तो नुकसान करेंगे, डैमेज करेंगे ईस्ट को। वहां ईस्ट में दोष अपने आप बन जाता है बंदे के। अब कई बार क्या होता है कॉन्सेप्ट कि बंदा कहता है जी मैंने ईस्ट में बड़ा ध्यान रखा, टॉयलेट वॉयलेट नहीं बनाया। जैसे लोगों को एक जनरल कॉन्सेप्ट ये पता है विमल जी कि नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट मत बनाओ, नॉर्थ ईस्ट में मंदिर होना चाहिए, ठीक है। बट नॉर्थ ईस्ट में उस बंदे ने नीला, वो क्या कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट में अपना रेड कलर करा दिया बंदे ने, फिर क्या करोगे? पीला रंग करा दिया, पीला तो फिर भी चल जाता है वहां, इतना ज्यादा नुकसान नहीं देता नॉर्थ ईस्ट में कुछ जोन में। बट पीला अगर हम देखें वहां एनर्जी की उसके तत्वों के हिसाब से तो पीला वहां नुकसान देता है, तो वो हमें नहीं कराना चाहिए। तो जिस बंदे के हिसाब से खराब हो रहा होता है तो वो अपने आप उस डायरेक्शन को खराब कर लेता है। अगर मान लो उसने नॉर्थ ईस्ट में और कुछ नहीं करवाया तो वो लाल रंग ही करा देगा, बोला जी मंदिर में लाल ही होता है, भगवा कलर करवा दिया मैंने, अच्छा लग रहा है, ब्राइट रेड करा दिया, मंदिर बनाया था मंदिर में लाल लाल कर दिया सब कुछ। किचन की जो डायरेक्शन में आता है, किचन की उस डायरेक्शन में अगर किचन की डायरेक्शन आपके चार्ट के हिसाब से जो भी आ रही है, आपके घर में किचन होती है वहां पर, अगली बार याद दिलाना, अगली बार करा दूंगा।
साउथ ईस्ट बताया था सर आपने एक बार।
तो साउथ ईस्ट है सर, उसमें कुछ और कॉन्सेप्ट था एक एक्चुअली अलग से, चार्ट के हिसाब से उसको कोरिलेट करना, ठीक है, चार्ट के हिसाब से। तो उसमें क्या होता है बेसिकली, जहाँ किचन होती है ना, आपके चार्ट के हिसाब से राजीव जी मान लो जिस डायरेक्शन में किचन आ रही होगी वहां किचन बन रही होगी अपने आप, चाहे आप वहां लाके किचन का सामान वैसे ही रख देते हो, चाहे आपने वहां पे अपना रेफ्रिजरेटर लगा रखा हो, रेफ्रिजरेटर में मैक्सिमम आटा वाटा किचन का मैक्सिमम सामान रखा रहता हो, या आपने कोई अलमीरा बना दी जैसे किचन का सामान पहले उस अलमीरा में रखते हो, वहां से घूम के किचन में जाता है।
राहु का तो परफेक्ट बोला है आपने।
सर उस हिसाब से राहु भी आएगा अगर चार्ट के हिसाब से,
राहु का मैं समझा नहीं सर।
उस हिसाब से टॉयलेट भी बनेगा अगर चार्ट के हिसाब से किचन आएगा।
टॉयलेट टॉयलेट वाला बात, ठीक है। टॉयलेट वाला तो ये होता है कि अगर आपका राहु के हिसाब से आ रहा होता है ना टॉयलेट, तो उसको छेड़ना नहीं चाहिए, चाहे वो किसी भी डायरेक्शन में आ रहा है। अगर घर में, अगर घर का मुखिया है ना और उसका नॉर्थ ईस्ट में भी टॉयलेट आ रहा है तो फिर हम छेड़ते नहीं है उसको, चल छोड़ देते हैं, सिम्टम चेक कर लेते हैं, अगर प्रॉब्लम नहीं आ रही होती तो नहीं छेड़ते फिर हम।
फोर्थ हाउस में।